आज हम करेंगे current density topic current density क्याती है current density at a point inside the conductor is defined as the amount of current flowing per unit area around that point of the conductor provided the area is perpendicular to current current density को इस सिंबल से के साथ देनोट किया जाता है current density का मतलत होता है कि per unit area में से हम कितना current पास होता है उसको हम लोग बोलता है current density पर condition क्या है कि जो हमारा current होता है जो हमारा area होता है वो दोनों आपस में क्या है perpendicular होनी चाहिए इसका area vector क्या होगा यह बला और इसका current होगा यह बला यह मेरा current की direction अगर perpendicular होंगे उस case में per unit area में से कितना current पास होता है उसको हम लोग बोलता है current density और यह यादखना current density is a vector quantity current density is a vector quantity but electric current is a scalar quantity यह question आया हुआ है कि electric current is a scalar quantity and current density is a vector quantity unit of current density क्या होगा unit क्या बन जाएगा commercial formula क्या बनेगा M0 L-2 T0 and A1 अब यह था मेरे पास की current density है जब दुनों आपस में क्या होंगे perpendicular मेरे को अब given आगया numerical की formula लगा लो given आया कि दुनों के बीच मेरे को angle दीदिया कि area और current जो है वो इस angle के साथ वीरी कर रहे है मतलब when area is not perpendicular but makes an angle of theta with the direction of current के मतलब area और current कोई ना कोई direction theta angle से आपस में है तब उसकी current density निकालनी है तो देखो वो कैसे निकालते है current density का formula क्या था G is equal to I upon A यह formula तब है जब दोनों के दोनों आपस में perpendicular है तो बट मेरे को भी theta दिया है अब देखो मैं कैसे निकालता हम I is equal to J into A आज जाएगा अब इसके मैंने एक मेरे पास area था यह वाला बन जाएगा जे एथ वेक्टर था अब जो उसके component बनेगे खोल दी तो यह आगए मेरे पास A cos theta और J का J आगया I is equal to J A cos theta यह हमने पढ़ा है A dot B is equal to A B cos theta इसको मैं लिख सकता हूं इसको मैंने A माल लिए इसको मैंने B माल लिए A cos theta इसको मैं लिख सकता हूं A dot B तो यह बन जाएगा I is equal to J vector dot A vector यह इस form is all कर सकते हैं और कई बार numerical में irregular shape आ जाती है कोई shape उसका area नहीं find कर सकते हैं तो उसका कैसे current density निकालते हैं यह मेरे पास shape दी है को irregular shape है इसका कैसे निकालना है मैंने कोई भी इसको क्या कर लिए सारी इस shape को मैंने divide कर लिया स्पोस्स मैंने यहाप एक चोटा से यह ले लिया कोई divide करके मैंने थोड़े से कोई area का निकाल लूँगा तो बात में चोटोटे कोई circle कर लो rectangle कर लो square कर लो कुछ भी करके सारी area को divide कर लिया किसी एक का निकालके बागी सबी को उसमें close कर दूँगा देखें कैसे निकालते हैं यह कोई irregular shape थी उसको मैंने चोटोटे parts में divide कर लिया मैंने इस पार्ट का मैंने area निकालना है तो इस पार्ट का मेरे पास जो area vector आएगा जैसे यह मेरे पास बात है इसका area vector यह direction में हो जाएगा इसमें देखे formula j is equal to small current है तो area भी small amount में आजाएगा क्या एगा j is equal to di.da उसमें di is equal to क्या जाएगा j into da मेरे को i निकालना है तो मैंने दुनों तरफ integral कर दिया तो i is equal to integral of j.da यह बन जाएगा j.a यह बन जाएगा यह.